मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, नोटिफिकेशन ऑल बटन को दबाना ना भूलिए। दोस्तों, घर की बेटी को कभी भी भूल कर भी ना दे यह चीज, वरना आप हो सकते हैं बर्बाद। दोस्तों में बेटियां हमारे घर की लक्ष्मी होती है। हमारे हिंदू धर्म में खासकर लड़कियों को माँ दुर्गा, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती का प्रतीक माना जाता है। बेटियां हर माँ बाप की लाडली होती है, एक राजकुमारी की तरह रहती है, लेकिन पराया धन होती है। इसलिए हर माँ बाप एक न एक दिन अपनी बेटी को विदा करते हैं और अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं। बेटी की शादी करना माँ बाप के जीवन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। बेटी के लिए सही वर चुनना, उसकी शादी के हर इंतजाम का सही होना और उसकी विदाई में भी कोई कमी ना रह जाए, इन बातों का ध्यान रखना माता पिता के लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। इसके साथ ही बेटी के होने वाले परिवार और रिश्तेदारों को ब्याह में किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, इस चिंता में भी रहते हैं माँ बाप के लिए बेटी की शादी करना महज एक जिम्मेदारी ना होकर प्यार और स्नेह व्यक्त करने का भी तरीका है। आजकल के मॉडल युग में जिस तरह से शादियां हो रही है वो पहले के ज़माने के मुकाबले काफ़ी अलग है, लेकिन भावनाएं वही है। आजकल माता पिता भले ही अपनी बेटी की शादी में कुछ रस्मों रिवाजों को नज़रअंदाज कर दे, लेकिन अपने मन की सभी इच्छाओं को अपने तरीके से पूरा ज़रूर कर लेते हैं। इन्हीं इच्छाओं में से एक है बेटी को बेस्ट गिफ्ट देना। आजकल बेटी की विदाई में ढेर सारे तोहफे तो दिए जाते हैं, लेकिन वो एक खास तोहफा भी उन्हें होता है जो माता पिता खास तौर पर अपनी बेटी को देते हैं। ऐसे में कई लोग अपनी बेटी को विदाई के वक्त गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर भेंट में देते हैं। हिंदू धर्म में गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा गया है कि जहां वो होंगे वहां कभी भी कोई भी नहीं आ पाएगा। गणेश जी को शुभता का प्रतीक भी माना जाता है। बस इसी विश्वास से माता पिता बेटी को गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर तोहफे में दे देते हैं। लेकिन अगर आप भी अपनी बेटी को ऐसा तोहफा देने की सोच रहे हैं तो अपना विचार तुरंत बदल दें। आइए जानते हैं ऐसा क्यों। दरअसल शास्त्रों के अनुसार बेटियां घर में लक्ष्मी का स्वरूप मानी जाती है और भगवान गणेश और महालक्ष्मी का एक साथ होना धन के आगमन का संकेत है। ऐसे में अगर आप घर जाती हुई लक्ष्मी को गणेश जी भी भेंट में दे देंगे तो बेटी के मायके को धन की बड़ी हानि होती है। वो जाती हुई घर की सुख समृद्धि साथ ही ले जाती है। इसलिए कभी भी बेटी को आपको गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर तोहफे में नहीं देनी चाहिए। अब बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी बेटी को तोहफे में गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर कभी ना कभी दे चुके हैं और उन्हें इस कारण गरीबी का सामना भी करना पड़ रहा है। तब सवाल आता है कि ऐसे में अब क्या किया जाए, कैसे इस गलती को सही किया जाए।
तो आपको बता दें कि ऐसे में आप अपनी बेटी से गणेश जी की कोई मूर्ति तोहफे में वापस लेने यह बहुत ही शुभ रहेगा। यानी कि अगर घर की बेटी घर में गणेश जी की मूर्ति तोहफे में देगी तो इससे घर में बरकत बनी रहेगी और माँ लक्ष्मी जी घर में स्थायी रूप से वास करेगी। आप खरीदना चाहते हैं तो आपको बता दें कि गणेश जी की मूर्ति खरीदते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि उनकी सूंड की दिशा किस तरफ है। ध्यान रखें कि गणेश जी की मूर्ति में उनकी सुन हमेशा बाईं तरफ होनी चाहिए, क्योंकि शास्त्रों के हिसाब से उनका रखरखाव आसान हो जाता है। ऐसा नहीं है कि दाईं तरफ सूंड वाले गणपति को घर में नहीं लाया जाता है, ऐसी मूर्ति भी आप खरीद सकते हैं, लेकिन दाईं तरफ से उन वाली मूर्ति की पूजा पाठ का विधान बिल्कुल अलग होता है और सही तरीके से अगर पूरे विधि विधान से पूजन ना किया जाए तो ऐसे में आपको फायदे की जगह नुकसान हो सकता है। इसलिए ऐसी मूर्ति लाने से बेहतर है कि आप गणेश जी की वो मूर्ति घर में लेकर के आए जिसमें उनकी सुंदर हो। इसके साथ ही अगर आप गणेश जी की मूर्ति ना देखकर सिर्फ गणेश जी की तस्वीर दे रहे हैं तो ध्यान रखें कि उनकी लंबाई 18 इंच से कम ना हो। अगर गणपति की मूर्ति खंडित हो गई है, उसे सिर्फ सजावट के लिए अपने घर में कहीं पर लगाया हुआ है तो उसकी पूजा कभी ना करें। घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए घर में सफेद गणेश जी का रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर बेटी के अलावा आप किसी और को तोहफे में गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, लेकिन अगर आप लक्ष्मी गणेश की मूर्ति या तस्वीर किसी को तोहफे में देना चाहते हैं तो ऐसे में आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। दरअसल शास्त्रों में भी यह माना गया है कि गणेश जी को शुभ और लक्ष्मी जी को लाभ के लिए घर में स्थापित किया जाता है। तो ऐसे में अगर आप किसी को लक्ष्मी गणेश की मूर्ति या तस्वीर तोहफे में देते हैं तो इससे आपकी घर की समृद्धि आप उसे गिफ्ट के तौर पर दे रहे हैं, इसलिए यह गलतियां भूल से भी ना करें।